Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम निफ्टी फिफ्टी और Bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी फिफ्टी और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप निफ्टी फिफ्टी या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को नौ बजे या नौ बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीजों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको निफ्टी और Bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूं उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूं। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है निफ्टी फिफ्टी, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
सो दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 23.53 पे काम कर रहा है, 7.14% का फॉल, पॉइंट में देखें तो 1.81 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिल रहा है और बढ़िया फॉल देखने को मिल रहा है। 23.53 पे काम कर रहा है। थोड़ा और लोअर डाउन होने के चांसेस हैं। क्यों? क्योंकि एक बड़ा इवेंट बीत गया है, बजट खत्म हुआ है और बजट लोगों के एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं आई है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं आई है? रीजन बीइंग ऐसा एक्सपेक्टेड था कि कहीं ना कहीं कोई टैक्स बढ़ के आएगा, क्योंकि कोरोना की वजह से जो खर्चे होने वाले हैं इन सब चीज़ों का कहीं ना कहीं से तो पैसा लाना है, लेकिन ऐसा कुछ भी होते हुए नजर नहीं आया। तो हम जैसा पहले डिस्कस कर रहे थे कि अगर न्यूट्रल आया या पॉजिटिव आया तो मार्केट के अंदर में बढ़िया रैली देखने को मिलेगी, और अगर निगेटिव आया तो करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, थोड़ा बहुत फॉल देखने को मिलेगा, लेकिन वहां से मार्केट जंप करता हुआ नजर आएगा। हुआ क्या, बजट न्यूट्रल से पॉजिटिव साइड में नजर आ रहा है, मार्केट ने उसे welcome किया।
696 पॉइंट के गेन के साथ में 14,331 पे निफ्टी क्लोज हुआ है एंड निफ्टी फ्यूचर 314,394 पे क्लोज होता हुआ नजर आया। 685 पॉइंट्स का यहां पे भी गेन है। सो ओवरऑल अगर देखें बढ़िया प्रीमियम पे काम कर रहा है निफ्टी फिलहाल। Bank Nifty future life time high 33,253 points, 2687 points का। Bank Nifty future 33,415 पे काम कर रहा है और यहां पे भी बेहतरीन लगभग लगभग 170 पॉइंट्स के आसपास में 170 से 180 पॉइंट, माफ करिए 170 से 160 पॉइंट का यहां पे प्रीमियम देखने को आपको मिल रहा है। निफ्ट फाइनेंशियल निफ्टी 1100 पॉइंट गेन 15,700 पे काम करते हुए एंड डेफिनेटली फ्यूचर उसका प्रीमियम पे काम करते हुए नजर आ रहा है। पॉइंट वाइज बहुत बढ़िया रैली है। थोड़ा और फॉल आएगा इंडिया विक्स के अंदर में तो आपको और रैली देखने को मिल सकता है। Let's say अगर इंडिया विक्स 20 के आसपास आ जाए, 20 के आसपास काम करे, निफ्टी आपका फिर से लाइफ टाइम हाई तोड़ता हुआ नजर आएगा। Bank Nifty ने ऑलरेडी लाइफ टाइम हाई तोड़ दिया है, तो रैली कंटिन्यू हो सकती है। कितनी दूर तक कंटिन्यू हो सकती है, कहां तक जा सकते हैं, डेफिनेटली उसके बारे में डिस्कस करेंगे चार्ट के ऊपर में। पर पहले समझ लेते हैं कि आज की जो रैली हुई है, इस रैली के अंदर में एफआईआई का कितना बड़ा हाथ है, समझ लेते हैं डेरिवेटिव डेटा को। सो, दोस्तों डेरिवेटिव डेटा के बारे में अगर बात करें तो पहले एफआईआई की लॉन्ग पोजीशन 12.01% से बढ़ के आई है 74.64% पे। अभी तक का पिछले 8 से 9 ट्रेडिंग सेशन में सबसे हाईएस्ट फिलहाल ये लॉन्ग पोजीशन देखने को मिल रहा है। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा खुशी होने की बात मुझे नहीं लग रही है। ये जो रैली आई हुई है, ये रैली आपके शॉर्ट कवरिंग, शॉर्ट कवरिंग मतलब जो उन्होंने इंडेक्स के अंदर में शॉर्ट्स बना के रखे थे उसे कवर किए हैं। लॉन्ग्स थोड़े ही बढ़ाए हैं, ज़्यादा नहीं बढ़ाए हैं, लॉन्ग्स थोड़े ही बढ़ाए हुए हैं। अगर शॉर्ट कवरिंग के साथ साथ में लॉन्ग आ जाता था, अगर लॉन्ग भी कर देते थे, लॉन्ग बिल्टअप देखने को मिलता तो डेफिनेटली रैली बहुत ज़्यादा आगे जाती थी। एनी how अगर समझे उन्होंने थोड़ा सा एडिशन किया है, लेकिन अपनी पोजीशन आधी, लेट्स से 40% से अपनी शॉर्ट पोजीशन कम भी की हुई है, जो कि फ्यूल करता है, जो कि इंडेक्स को थोड़ा और ऊपर ले जाने की हिम्मत या दमखम रखता है। तो लॉन्ग पोजीशन के हिसाब से बात करें, अभी तक न्यूट्रल चल रहे थे, लेकिन फिलहाल मैं इसे पॉजिटिव लेके चलूंगा। क्यों पॉजिटिव लेके चल रहा हूं? क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं लॉन्ग पोजीशन 80% के आसपास जानी चाहिए कल या परसों के अंदर में। डेरिवेटिव डेटा के अंदर में समझेंगे इंडेक्स फ्यूचर में क्या हो रहा है। सो कंटिन्यूसली हमने देखा है सेल हुआ है एंड आज के दिन में 2135 करोड़ रुपीस की बाइंग देखने को मिल रही है, पिछले नौ ट्रेडिंग सेशन में सबसे ज्यादा 2135 इंडेक्स के अंदर में, इंडेक्स फ्यूचर के अंदर में बाइंग होती हुई नजर आ रही है। स्टॉक फ्यूचर 21.47 समझ में आ रहा है। इस डेटा को पॉजिटिव लेना चाहिए, न्यूट्रल नहीं ले रहा हूं मैं, निगेटिव से इसे न्यूट्रल नहीं ले जा रहा हूं, पॉजिटिव ले जा रहा हूं। रीजन बीइंग 29 जैन को जो खरीदारी हुई थी या बिकवाली हुई थी सिर्फ 5 करोड़ की हुई थी। हमने उस दिन भी डिस्कस किया था कि बजट की तैयारी है, आज के दिन में twenty one thousand two thousand one thirty five points का गेन देखने को मिल रहा है। पॉजिटिव इंडिकेशन डेरिवेटिव डेटा से भी आते हुए नजर आ रहे हैं। कैश सेगमेंट के अंदर में काफी दिनों के बाद में यानी 22 जनवरी से कंटिन्यूसली सेल देखने को मिला था। 29 जनवरी को मेरे ख्याल से पिछले 2-3 महीने के अंदर का सबसे बड़ा फिगर देखने को मिला था। आज के दिन में फोर्टीन थाउजेंड, माफ करिए one thousand four ninety four crore rupees की यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रही है और डी आई आई 90 करोड़ की सेलिंग करते हुए नजर आ रहा है। मैं इसे न्यूट्रल लूंगा, अभी पॉजिटिव नहीं लेंगे, इसे न्यूट्रल लेके जाएंगे, एक दो दिन और डेटा आने देते हैं फिर से पॉजिटिव लेंगे। एंड पुट कॉल रेशियो इस समय क्लोज टू 1.41, ये कंफर्टेबल है, न्यूट्रल है, इसके अंदर में कोई निगेटिविटी या ऐसा बोले कि पुट कॉल रेशियो के दम पे निफ्टी तुरंत करेक्शन देगा ऐसा नहीं है। इसे जाने देंगे ऊपर 1.80, 1.70 के आसपास जाके फिर करेक्शन आएगा, यानी निफ्टी एक बार लाइफ टाइम हाई पे जाएगा तो एक बार फिर से करेक्शन आने के चांसेस बनेंगे। सो ओवरऑल अगर डेटा देखें इंडिया विक्स गिर सकता है, अगर इंडिया विक्स गिरेगा तो डेफिनेटली एफआईआई की लॉन्ग पोजीशन सपोर्ट करेगी आपको, एफआईआई का इंडेक्स में बाय बढ़ेगा, एफआईआई का कैश में बाय बढ़ेगा, पुट कॉल रेशियो थोड़ा ऊपर जाते हुए नजर आएंगे। ओवरऑल मोमेंटम पॉजिटिव रहने का एक दो दिन और चांस है। क्यों दो दिन के बाद के बात नहीं कर रहे? क्योंकि बजट के अंदर ऐसा होता है, जब भी बजट आता है एक दो दिन मार्केट सेटल होने में लगता है। अब आज तो उसके फाइन प्रिंट्स आएंगे, फिर लोग पढ़ेंगे समझेंगे, उसके बाद में रिएक्शन देंगे। ये रिएक्शन तो इनिशियल रिएक्शन है, अगर सही में कुछ बहुत बढ़िया निकल गया तो मार्केट रैली करेगा, और अगर कुछ चीज़ें समझ में आई पॉइंट वाइज तो डेफिनेटली थोड़ा सा मार्केट करेक्शन देने की कोशिश करेगा। लेकिन फिलहाल मेरे ख्याल से लॉन्ग किया जा सकता है निफ्टी के अंदर में, इंडेक्स के अंदर में। हमारे पोजीशन के बारे में बात कर लेते हैं। सो बजट का बजट ट्रेड हमने एक इनिशिएट किया हुआ था, कब किया था? 28 दिसंबर को ये हमने बजट ट्रेड इनिशिएट किया हुआ था। एंड उसके पहले एक पोजीशन ट्वेंटी फिफ्थ जैन को, माफ करिए this is not twenty fifth, twenty eight December, this must be twenty ninth Jan, ये ट्वेंटी नाइन्थ जैन है। ट्वेंटी नाइन जैन को यानी फ्राइडे के दिन में हमने पोजीशन एक बनाई हुई थी, बजट ट्रेड लिया हुआ था, जहाँ पे thirty one thousand C and thirty thousand P हमने लिया हुआ था four twenty one, four zero one के अंदर में। आज के दिन में उसे स्क्वायर ऑफ किया हमने, लगभग वन हंड्रेड एंड फाइव परसेंट का वहाँ पे प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। 25 जैन के दिन में एक पोजीशन हमने बनाई हुई थी, प्रोटेक्टिव पुट की पोजीशन बनाई हुई थी, जिसके अंदर में 20,150 का यानी 33% का प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। वहां पे थोड़ा देर और रुकते तो ये प्रॉफिट डबल होता था, लेकिन मार्केट इतना रिएक्शन देगा ये मुझे भी एक्सपेक्टेड नहीं था। मुझे लग रहा था 33,000 तक जाएगा, 32,500 तक जाएगा, लाइफ टाइम के आसपास में आके रुके, लेकिन बजट को बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है और मार्केट ऊपर जाता हुआ नजर आया। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे प्लेटिनम मेंबर हैं तो आपको ये सारे ट्रेड्स आपके मोबाइल पे मिल रहे होंगे या तो आपको यूट्यूब कम्युनिटी टैब पे मिल रहे होंगे। अगर नहीं मिल रहे हैं तो आप eight two nine one eight zero two nine two six के ऊपर में कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं या मैसेज भेज सकते हैं, ताकि मेरी टीम आपको ये आपके मोबाइल पे या यूट्यूब कम्युनिटी, कम्युनिटी टैब के ऊपर में मैसेज डिलीवर करने में हेल्प कर सके। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझ लेते हैं कि निफ्टी 50, Bank Nifty ये रैली कंटिन्यू करेंगे या पॉज होते हुए नजर आएंगे चार्ट के ऊपर में। सो, दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Bank Nifty के बारे में। निफ्टी का व्यू ऑलरेडी शेयर किया है, ऊपर कार्ड पे क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। ना Bank Nifty का जो मूवमेंट आया था, अगर हम ऐसा बोलें कि ये मूवमेंट एक दो दिन से थोड़ी सी क्लैरिटी लग रही थी कि शायद ऐसा कुछ हो सकता है, तो गलत नहीं होगा। हाँ, एग्जैक्टली कोई जज नहीं कर सकता, लेकिन जिस तरह से Bank Nifty का मूवमेंट था दो दिन से, आज उसी मोमेंटम को कैरी फॉरवर्ड किया है, उसी मूवमेंट उसी स्पीड में आगे बढ़े हुए हैं। एक 31,500 के आसपास में आने के बाद में ब्रेकआउट हुआ है और ये ब्रेकआउट एक बार 32,752, फिर नीचे आया 32,350 और ऊपर की तरफ बढ़िया मूवमेंट दिया हुआ है। लाइफ टाइम हाई तोड़ा हुआ है। सो डेफिनेटली जब लाइफ टाइम हाई तोड़ा है तो ऊपर के Levels तो अवेलेबल नहीं है कि कहां पे ऊपर की तरफ हमें शॉर्ट करने चाहिए, बट येस क्या कर सकते हैं, बाय ऑन डिप्स का अपॉर्चुनिटी यूज किया जा सकता है निफ, Bank Nifty के अंदर में। सो, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है? फर्स्ट ऑफ ऑल अगर 32,700 के आसपास में मिले बाय कर लेना चाहिए। If you can recollect, कहीं ना कहीं 31,700 पे बढ़िया सपोर्ट था, उसे तोड़ते हुए आज ऊपर की तरफ गए। 32,700 पे अच्छा रेजिस्टेंस मिल रहा था पहले 32,700 से 32,900 के बीच में, उसे तोड़ के ऊपर की तरफ क्लोजिंग दी। तो अब 32,700 के आसपास में मिले तो एक बार लॉन्ग कर लेना चाहिए। स्टॉप लॉस क्या लगेगा? स्टॉप लॉस थोड़ा सा डीप लगेगा 32,500 के आसपास में, और अगर कंफर्टेबल हो तो 32,450 के आसपास में स्टॉप लॉस लगाइए। टारगेट क्या बनेगा, <clears throat> ऊपर की तरफ कौन से लेवल पे जा सकता है, ये समझने के लिए सिंस लाइफ टाइम हाई पे है तो हमें दो जगह से इंडिकेशन लेना पड़ेगा। पहला डेली चार्ट के ऊपर में और दूसरा Option Chain के ऊपर में। सो उसे समझने की कोशिश करेंगे, बट येस कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो बन गए हैं वो सपोर्ट पे हमें ध्यान देना चाहिए। जैसे मैंने 32,700 की बात की, सेम वे 31,488 लॉन्ग टर्म में आगे जाके अगर किसी भी रीजन की वजह से इस यहाँ पे डीप मिलता है तो हमें लॉन्ग क्रिएट कर लेना चाहिए, यहाँ पे बाय कर लेना चाहिए। लेकिन फिलहाल मूड माहौल दोनों अच्छा है, इंडिकेशन बढ़िया आ रहा है डेरिवेटिव डेटा के, तो डेफिनेटली एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि थोड़े हायर Levels देखने को मिल सकते हैं। सो हायर Levels के लिए समझ लेते हैं चार्ट के ऊपर में डेली चार्ट। सो ये जो आपको ट्रेंड लाइन देखने को मिल रहा है, ये ट्रेंड लाइन कनेक्ट हुआ है thirty first August and eighteen November and आगे ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को रेजिस्टेंस भी लिया था यहाँ पे। सो एक्सपेक्टेड है कि एक बार शायद इसके आसपास में रेजिस्टेंस लेता हुआ नजर आए, जो कि 2nd Feb को जो ये लेवल होगा, ये लेवल होगा लगभग लगभग 34,000 के आसपास में, यानी 700 पॉइंट यहाँ पे ऊपर। एक बार 34,000 के आसपास में पहुंचे तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश करिए, शॉर्ट नहीं करना है, प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश करिए, क्योंकि अभी जिस ट्रेंडिंग लाइन के ट्रेंड लाइन के बीच में काम कर रहे हैं यहाँ पे डेफिनेटली आपको सपोर्ट मिलता नजर आएगा 33,160 या thirty, thirty three thousand one hundred के आसपास में एक बार सपोर्ट मिलता हुआ आपको नजर आएगा। <clears throat> अगर तोड़ता है नीचे की तरफ आया तो 32,700 का लेवल हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, वहां पे हम लॉन्ग कर सकते हैं। सो एक बार Levels लिख लेते हैं। जैसे बात कर रहे हैं 34,000 के आसपास में एक बार शायद प्रॉफिट बुकिंग आती हुई नजर आई। अगर 34,000 तोड़ता है 34,050 के ऊपर में और लेट्स से 34,075 के ऊपर काम करना चालू करता है, सो आप 34,500 एंड 35,000 के टारगेट के लिए काम कर सकते हैं। क्यों ले रहा हूं इन Levels को, मैं Option Chain पे एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन ये Levels में आना पॉसिबल है क्योंकि अगर इस बार ये इस ट्रेंड लाइन को तोड़ते हैं तो डेफिनेटली आपको अच्छा मूवमेंट एक बार फिर से देखने को मिल सकता है एंड इन फ्यूचर डेफिनेटली ये ट्रेंड लाइन आपको सपोर्ट का काम करते हुए नजर आएगा। सो फर्स्ट टारगेट रखिए 34,000 का, सेकंड 34,500 का एंड थर्ड 35,000 का टारगेट लेके लॉन्ग किया जा सकता है। 32 Levels कहां पे लॉन्ग करने बता दिए, स्टॉप लॉस भी हमने डिस्कस कर लिया है। Option Chain देख लीजिए, क्लोजिंग कहाँ हुई है, thirty two thirty three thousand eighty nine पे क्लोजिंग हुई है। सो हमारा एट द मनी होगा 33,100। So let's talk about 33,100। ना 33,100 के ऊपर सिंस uh, 500 का मल्टीपल नहीं है, इसके लिए कुछ ज़्यादा यहाँ पे पोजीशन देखने को नहीं मिल रही है। 3,157 लॉट का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है कॉल साइड में एंड 1752 का हमें देखने को मिल रहा है पुट साइड में। 33,000 के बारे में बात करें तो यहाँ पे 26,339 लॉट का ओपन इंटरेस्ट है जो फिलहाल इन द मनी में है, लेकिन यस ओपन इंटरेस्ट वहां पे अच्छा बना हुआ है। 12,000 का ओपन इंटरेस्ट आपको देखने को मिल रहा है 32,500 पे। अब बढ़िया ओपन इंटरेस्ट के बारे में बात करें सो 34,000 जो कि 34,000 के ऊपर है, यानी 34,000 का स्पॉट लेवल पे 34,000 लॉट का ओपन इंटरेस्ट है। एंड इसके अलावा ऊपर जाते हैं तो 34,500 पे थोड़ी सी पोजीशन बनती हुई नजर आ रही है, लगभग लगभग थोड़ी सी कम पोजीशन, बट येस आपको 35,000 पे भी पोजीशन ठीक ठाक नजर आ रही होगी। अब ये लेवल गोइंग फॉरवर्ड इंपॉर्टेंट रोल का काम करने वाले हैं। 33,500, 500 का मल्टीपल है, वहां पे भी आपको लॉन्ग्स बनते हुए नजर आ रहे हैं। सबसे ज्यादा एडिशन कहां देखने को मिल रहा है? सबसे ज्यादा एडिशन आपको देखने को मिल रहा है 34,500 पे, और कितने का है? 13,810 लॉट का ओपन इंटरेस्ट है। <clears throat> पोजीशन बहुत ज्यादा नहीं बनी हुई है, कल के दिन में एक्सपेक्ट करिए थोड़ा सा ट्रेंड समझ में आवे, प्रॉफिट बुकिंग होगा या लॉन्ग बनेगा, कल के दिन में थोड़ा समझ में आते हुए नजर आएगा। पुट के अंदर पुट साइड अगर देखेंगे तो 32,500 पे 18,954 एंड देन 32,000 पे 29,333 लॉट का ओपन इंटरेस्ट है। जो एक छोटा सा कंसर्न है वो यहाँ पे समझ लेना चाहिए। इतनी बढ़िया रैली होने के बावजूद 33,000 के पुट पे कुछ ज़्यादा एक्टिविटी देखने को नहीं मिल रही। सबसे ज़्यादा एक्टिविटी कहाँ देखने को मिल रही है? 32,000 के पुट के ऊपर में, यानी 33,000 पे अभी भी लेवल कंफर्टेबल नहीं है और वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद मार्केट नीचे की तरफ आए, तो 32,700 का हमने लेवल ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, वहाँ पे पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे। अगर नहीं आया और कल के दिन में यहाँ पे राइटिंग बढ़ जाती है, 33,000 पे राइटिंग बढ़ जाती है, तो हम 34,500 की तरफ जाते हुए नजर आ सकते हैं एक दो दिन के अंदर में। So this is all about Bank Nifty. Range बहुत ही क्लियर है, नीचे की तरफ 32,000 अब स्ट्रॉन्ग सॉलिड आपको सपोर्ट करने का काम करेगा, ऊपर की तरफ 34,500 से 35,000 के लेवल भी एक बार आते हुए नजर आ सकते हैं। This is all about Bank Nifty. Hope Bank Nifty का व्यू आपको पसंद आया और अगर पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। At the same time thank you very much for subscribing our channel. I am expecting कि आप प्लेटिनम बेनिफिट का, प्लेटिनम मेंबरशिप का बेनिफिट इंजॉय कर रहे होंगे। होप आने वाला वीक और आने वाला एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.